किसकी संपत्ती कितनी बड़ी, कौन फ्लैट चोड़कर बंगला में गया और कौन बिधायक नहीं रहते वे भी सरकारी बंगले का इप्रयोग किया, वो सब लोगों ने देखा है कि जनता के समर्थन से लोगों को कैसे ठगा गया है, लोगों को कैसे भरकलाया गया है और एक तरफ, एक बिधायक, लोग, आसू पाटी के लोग ठक कर आलिशान मकान बनाना जानते हैं, लेकिन हमारी बिधायका जनता के वोट देने के बाद, बिधायक बनने के बाद भी जनता के लिए जेल जाना जानती है किसकी संपत्ती कितनी बड़ी, कौन फ्लैट चोड़कर बंगला में गया और कौन बिधायक नहीं रहते वे भी सरकारी बंगले का इप्रयोग किया, वो सब लोगों ने देखा है कि जनता के समर्थन से लोगों को कैसे ठगा गया है, लोगों को कैसे भरकलाया गया है और एक तरफ एक विधायक लोग आज़सू पाटी के लोग ठक कर आलिशान मकान बनाना जानते हैं, लेकिन हमारी विधायका जनता के वोट देने के बाद, विधायक बनने के बाद भी जनता के लिए जेल जाना जानती है अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथी वेल आइकन बटन दवाना ना भूलें